Hello dear students, welcome back to organised knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें हम डिस्कस करेंगे एस सी ई आर टी की ओर से दी गई activity sheet number 49 for class 6 to 8। तो सिक्स, सेवेंथ और एट्थ तीनों ही क्लास के बच्चों को ये activity sheet जो है वो अपनी कॉपी में करनी है और English की कॉपी में आप इसको करोगे, ठीक है। English की कॉपी में आपको करनी है बच्चों। ये activity sheet आपके लिए नाइन्थ नाइनटीन्थ ऑफ मार्च 2022 के लिए शेड्यूल की गई है। और आपको देखने से ही पता लग रहा है कि ये activity sheet आपकी होली का जो फेस्टिवल है उसके जो है रिगार्डिंग है। सो प्यारे बच्चों, worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो देखिए क्या दिया गया है आज की worksheet में। तो बच्चों, जैसा कि आपको पता है होली का त्यौहार जो है वो आने वाला है और जैसे जैसे होली का त्यौहार आता है नज़दीक तो बच्चों के चेहरे पर खुशियाँ आ जाती हैं, क्योंकि बच्चों का सबसे पसंदीदा त्यौहार होता है होली का त्यौहार। बच्चे बहुत सारी प्लानिंग करते हैं, कैसी पिचकारी लेनी है, कितने गुब्बारे भरने हैं, कौन सा गुलाल लेना है, तो बड़ी सारी तैयारियाँ बच्चे जो है वो करते हैं। So Madhu and Raman were neighbours. Madhu और रमन क्या हैं बच्चों? नेबर्स हैं, पड़ोसी हैं, ठीक है। Their parents lived with lot of love, so the children also grew up learning values like compassion and care for each other. उनके जो पेरेंट्स हैं वो एक दूसरे के साथ प्यार से रहते हैं, तो बच्चे भी जो है वो उनके अंदर अच्छी अच्छी वैल्यूज़ जो हैं वो आ गई हैं, यानी सीखते हैं कंपैशन और एक दूसरे की केयर करना, एक दूसरे की जो है चिंता करना। They celebrate all the festivals together, whether it was Diwali, Christmas, Guru Parv और ईद। तो जो है चाहे कोई भी त्यौहार हो, बच्चे बहुत ही मिलजुल कर त्यौहार मनाते हैं, फिर चाहे वो दिवाली हो, क्रिसमस हो, गुरु पर्व हो या ईद हो। They made sure that they didn't cause harm to nature, yet enjoyed a lot and celebrated with lot of joy. वो इस चीज़ को श्योर करते हैं कि जो है वो नेचर को कोई भी नुकसान नहीं पहुंचा रहे हैं, ठीक है, और बहुत सारा एंजॉय, बहुत सारी जो है मस्ती मज़ा वो करते हैं। Now this time Holi was falling in the second week of March. इस बार होली जो है वो सेकेंड वीक में है मार्च के। Both Madhu and Raman decided to do something that would inspire others and would also bring festively cheer and joy to all. Madhu और रमन ने जो है दोनों ने मिलकर डिसाइड किया है कुछ जो है ऐसा करने का जो दूसरों को भी क्या करे, इंस्पायर करे और वुड ऑल्सो ब्रिंग फेस्टिविटी यानी चीयर एंड जॉय, और सभी के चेहरे पर मुस्कान हो, सभी जो है उसको मिलकर इंजॉय करें। तो ऐसा मधु और रमन ने जो है प्लान किया है। So they thought and thought, और ये जो है वो सोच रहे थे, सोच रहे थे colours and water were the usual custom, कि कलर और वाटर तो जो है यूजुअल कस्टम है, सभी कलर से खेलते हैं, सभी जो है वाटर से खेलते हैं। They felt that colours harm the skin, उन वो क्या सोचते हैं कि कलर जो है वो क्या करता है, वो तो हमारी स्किन को हार्म करता है। And throwing water at each other mean the loss of wastage, और एक दूसरे पे पानी फेंकना वो भी वाटर का बहुत ज़्यादा क्या है, वेस्टेज है। They were taught at school that water can not be produce so it has to be used with care. अब उन्होंने स्कूल में पढ़ा है कि वाटर जो है वो प्रोड्यूस नहीं किया जा सकता, इसीलिए उसको बहुत ही केयर के साथ यूज़ करना चाहिए। They had taken a pledge in school. अब उन्होंने स्कूल में एक प्लेज ली थी, प्लेज जो है शपथ ली थी, लेते हैं ना प्लेज ऐसे हाथ आगे करके, ठीक है। तो उन्होंने स्कूल में प्लेज ली थी कि they would not do anything that mean a harm to our planet, कि वो ऐसा कोई काम नहीं करेंगे जिससे उनके प्लेनेट को नुकसान हो। So they plan to celebrate Holi in an eco friendly manner. अब की बार उन्होंने होली को इको फ्रेंडली मैनर से सेलिब्रेट करने के लिए का डिसाइड किया है। This time they would play Tilak Holi. इस बार वो जो है तिलक होली प्ले करेंगे। They would only apply a टीका ऑन ईच अदर फोरहेड। आपकी बार वो जो है एक दूसरे के जो है क्या लगाएंगे, टीका लगाएंगे, यानी टीके वाली होली उन्होंने प्लान की है। एक दूसरे के फोरहेड पर वो टीका अप्लाई करेंगे। And would enjoy homemade sweets like gujiya and besan barfi, और वो जो है घर की बनी हुई जो स्वीट्स होती हैं उनको एंजॉय करेंगे, लाइक गुजिया है, बेसन बर्फी है, उनको जो है वो एंजॉय करेंगे, ठीक है। The plan was appreciated by their parents and friends also. जो प्लान है वो उसके पेरेंट्स और फ्रेंड्स जो है उन सभी ने उसके उनके जो प्लान है उसको क्या किया, उसको अप्रिशिएट किया, उसकी बहुत तारीफ़ की कि बच्चे जो है वो अपने प्लेनेट के बारे में इतना सोच रहे हैं कि पानी की वेस्टेज नहीं करनी है और कलर से जो है क्या होगा, स्किन इन्फेक्शन हो सकता है, स्किन डैमेज कर सकते हैं कलर, क्योंकि इनमें ज़्यादा केमिकल होता है। तो इस चीज़ की बहुत ही तारीफ़ की गई है बच्चों की। Singing and dancing throughout the afternoon, they enjoy the festival in the true sense. उन्होंने सिंगिंग किया, डांसिंग किया जो है दोपहर में, और उन्होंने फेस्टिवल को जो है एक ट्रू सेंस में इंजॉय किया, यानी एक सही मायने में जैसे फेस्टिवल मनाया जाता है उस सेंस में उन्होंने फेस्टिवल को एंजॉय किया। Everyone sat in a circle, हर कोई जो है सर्कल में बैठ गया और एट टुगेदर, और सबने मिलकर खाया। The beauty of the flowers of spring added to their joy, ठीक है, और ब्यूटी फ्लावर्स ऑफ स्प्रिंग, और जो स्प्रिंग के फ्लावर्स हैं, जो स्प्रिंग सीजन में जो फूल झड़ जाते हैं, और उन जो फूल हैं उन्होंने उनकी, आप कह सकते हो उनकी जो मस्ती है, मज़ा है, उसमें और भी ज़्यादा जो है ब्यूटिफिकेशन कर दिया, उनका और भी ज़्यादा उनको मज़ा आया। It was a memorable day for all, और ये सबके लिए क्या था, सबके लिए जो है ये एक मेमोरेबल जो है डे था, यानी सबने इसका बहुत अच्छे से सबने इसको इंजॉय किया। आप देखिए यहाँ पे आपको फोर जो है क्वेश्चंस दिए गए हैं, एक्टिविटीज़ दी गई हैं, ठीक है। तो चारों जो एक्टिविटीज़ हैं उनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे।
फर्स्ट जो एक्टिविटी है, राइट अ स्लोगन और शॉर्ट पोएम अबाउट होली। तो होली के बारे में आपको एक पोएम लिखनी है। सो, लिख देंगे आप जो है अपनी तरफ से लिख सकते हो, Holi has come, Holi has come, Holi bring happiness, Holi is festival of colours. ठीक है, होली जो है वो हैप्पीनेस लेकर आती है, फेस्टिवल ऑफ कलर्स है। Holi brings love, Holi is festival of goodness. तो होली जो है वो लव लेकर आती है, फेस्टिवल ऑफ गुडनेस है। Enjoy this festival with colours and gulal. तो आप इस फेस्टिवल का हमें क्या करना है, एंजॉय करना है कलर्स एंड गुलाल से। सेकंड देखिए, what do you appreciate about Madhu and Raman. Madhu and Raman जो है उसमें उनका आप किस तरह से अप्रिशिएशन करते हो। ठीक है, तो Madhu and Raman plan to celebrate Holi in an eco friendly manner. Madhu और रमन ने जो होली है उसको आ, कैसे इको फ्रेंडली मैनर से सेलिब्रेट करने का डिसाइड किया। So they would play Tilak Holi, वो तिलक होली खेलेंगे and also not waste much water, और वो वाटर को जो है वेस्ट नहीं करेंगे, इसलिए they are appreciable. Question number third है, how would you celebrate Holi, share your ideas about celebrating Holi in a way that is joyful. आप होली को कैसे सेलिब्रेट करोगे, अपने आइडियाज़ आपको यहाँ पर शेयर करने हैं। So I will celebrate Tilak Holi with herbal gulal and colours. तो जो है हर्बल गुलाल और तिलक के साथ होली सेलिब्रेट करूँगा। I will play with some balloon also, but मैं बैलून के साथ भी खेलूंगा, but not waste much water, लेकिन ज़्यादा वाटर वेस्ट नहीं करूँगा। I will eat sweets also. ठीक है, तो मैं स्वीट्स भी इंजॉय करूँगा। Holi is a festival of colour. Holi रंगों का त्यौहार है। Be creative and use your pastel poster colour to create a colourful sheet using thumb impression, thread painting, toothbrush painting. तो आपको क्या करना है, आपको एक क्रिएटिव और पोस्टर कलर से एक शीट के ऊपर जो है पेंटिंग करनी है। थंब इम्प्रेशन यानी थंब से भी आप इम्प्रेशन करके पेंटिंग बना सकते हो, थ्रेड का यूज़ करके उसको कलर में डुबो के उससे भी आप पेंटिंग बना सकते हो, या टूथब्रश से स्प्रे के द्वारा भी आप पेंटिंग बना सकते हो। तो अपना क्रिएटिव आइडिया आपको यहाँ पर लगाना है, अपनी क्रिएटिविटी आपको यहाँ पर दिखानी है। ठीक है, तो इस तरह से आपको ये worksheet करनी है और ये एक्टिविटी करनी है। सो ये थी स्टूडेंट्स आपकी आज की बच्चों English की एक्टिविटी। आई होप सभी बच्चों को क्लियर है ये activity sheet. अगर कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को ज़रूर से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ।